आणने, दिश्यक्त में आपका स्वादर है, मैं आपसे बात करना चाहूंगी विवेग्र फिल्म कैसे आप देखते हैं और 2019 का जो चुनाव है, उस कॉंटेक्स में इस फिल्म को कैसे आप देख रहे हैं, आप कैसे बताना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में, क्या सोच के ये फिल्म तो चार साल से बन रही थी, क्योंकि जब कॉमरेंट पांचसारे की हत्या हुई, तब हमें मैं लगा कि इसके पीछे कोई बहुत बड़ी साजिश है, क्योंकि जब दाबोरकर जी की हत्या हुई थी, 2013 में तब लगा था कि एक किसी पागल ने मार दिया है इनको, मगर जब एक और हत्या हुई, तब लगा कि इसके पीछे कोई प्लाइनिंग है, और आगे देखा तो क कलभूगी जी की भी हत्या हुई, गवरी रंकेश की भी हत्या हुई, तो तब सिफ पांसारे जी के बाद फिर मैं फिल्म बना रहा था, मगर वो कई और ऐसी बहुत सारी घटनाएं हुई, जो फिल्म में दर्शाया गया है, जैसे अखलाक को मार दिया गया, उसके पहले मौ हां तो यहने इलेक्शन के लिए बनी ऐसी बात नहीं है, इलेक्शन अब हो रहे हैं, इसको दिखाना ज़रूरी पड़ गया है जल्दी से, तो यह अब हिंदी, जो इसका हिंदी किया गया है, वो भी दिखा रहा है और अंग्रेजी फिल्म भी दिखा रहा है, तो रोचे ब क्योंकि इसकी ओफिशल तो हम दिखा नहीं सकते हैं, जो पॉब्लिक, इन्हें बाई इन्मिटेशन अंली स्विछिंग हम कर रहे हैं, भूलता जो विवेख है, और आज पर जो दौत है, वो खांसा इर्रैशनालिटी का है, अलग हम का सुपर्स्टिशन है, जहां प्रग्य है, उसको आपकी फिल्म जो पॉंटर कर रही है, क्या आपने सोचा है, तो ये शुरुवात में वो सब्जेक्ट था, क्योंकि दाभूरकर चीक की हत्या हुई है, दाभूरकर अंद विश्वास के खिलाफ लड़ते थे, तो उनका जो वो भाग तो फिल्म है, मगर फिल्म की जो टाइटल है, विवेक या रीजन, विवेक और रीजन हंग्रेजी में रैशनलिटी माना जाता है, मगर विवेक का मतलब उससे बड़ा है, विवेक में सिर्फ रैशनलिटी नहीं है, उसमें मेरे खाल से विजडम भी है, याने एक तरह से एक हुमनिजम भी है, क्योंकि रैशनलिटी जैसे देखा जातों, अगर कोई साइंटिस्स आटम बम बना दिया उसने, तो फिर वो रैशनलिटी कहलाएगा, क्यों साइंटिस्ट है, मगर विवेक ही कोई आदमी आटम बम नहीं बनाएगा, तो इसलिए विवेक का टाइटल काफी, क्या कहते हैं, वाइड स्पेक्ट्रम का है, और फिल्म भी वाइड स्पेक्ट्रम का है, तो जो अन्द Gill प्रिश्वास फैला रहें, वो सिर्फ एक तरका अन्द विश्वास फैला रहें, यो हिंदुत वादी, पाशिवादी काम कर रहें, जो जिसका कि भी Coin से भी रिष्टा नहीं होता कि बैसे सावयर कर ईसे खिफोड को शुल कुछ स्क्राइज यह बहुता और सावर कर वह से मानते थे अगर वो प्योर फैशिस्त है। मुझी सरकार फिर वापस आई और फिर बहुमत से आई तो पिछले 5 साल में जो हमने देखा वो तो और भी बढ़ जाएगा और यह जो जहर इन्होंने फैला है वो काफी गहराई तक पहुंच गया है क्योंकि जब मैंने राम के नाम बनाई थी 1990 में तब गाउं गाउं में जा मैं जहराई अब दीरे दीरे यह Charlie's गैर फैल लाएं और अगर और पांक साल इनको मिल गए तो फिर और भी यह काम करेंगे कोई फूरी सट्था उनके पास हे पीडिय कर दो कि wasn't का 집 प्र विकी कि खरीद सकते है बन्गाल है 2040 लोगों से इमनारा रश्च्टा बन गया है मम तीन कॉंग्रेसियों को करीद लिया तो यह सब हो सकता है अभी जो अभिरेक्टी की आजारी इस पे बहुत हमली है तो बतौर फिलनेकर आप कैसे देते हैं और इससे कैसे फाइट बैक किया जा सकते हैं फाइट बैक तो हम 2014 से ही कर रहे हैं पहले तो हमने आवार्ड वापसी क के बाद उन्होंने हमें देश-द्रोई का ठपा लगा दिया पहले कम्मिनिस्ट कहते थे फिर अब देश-द्रोई कहने लगे अब तो अब तो यह हमें बुद्धी-जीवी कहते हैं सबसे बड़ी गाली है कि आप बुद्धी-जीवी है यानि इनको तो बुद्धी की सीने पर गोलियां खाई हैं तो हम कौन होते हैं कि हम बोलना बन कर लें आपने लेकि 2014 से लेकि 2019 क्या आपको दुरिश-चेंज्ज में क्या तबदिली लगती लोगतर के लिहां से बतौन कालाकार मुतार आटिस्ट क्या चेंज्ज़ आपको लगता है कि इंडिन नमप्रिसी देखें, देखें, दो हजार ननीस सो लबे में ये धर्म की बात करते थे हिंडुतुवादी बाबरी मस्जिद को गिराना, हिंदुओं का मंदिर बनाना ये सब था, अब राष्टवाद की बात करते हैं जो पहले नहीं करते थे, पहले तो आजादी के बाद उन्होंने तो तिरंगा भी नीख फैलाया, उन्होंने तो अपना जंडा फैलाया इसे बहुत लड़ते थे तिरंगा के खिलाफ वह जनगनमाना के खिलाफ लड़ते थे, वह मनुस्मिर्टी चाते थे, अपना समीधान नहीं चाते थे, तो उनका अब उनकी टैक्टिक बदल गई है, अब राष्ट्रवादी अपने आपको कहते हैं दूसरों को देश्द्रोई कहते हैं जबकि मैंने फिल्म में भी सवाल उनसे पूछे कि आप में से कौन है आपके परिवार में हिंदुस्वर के संग परिवार में कौन है जो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए जेल में गया तो एक ही आदमी है उनके पास वीर सावर कर जिनको उन्होंने वीर का ठपा दे क्योंकि वो जेल गया और सही माइने में जेल गया मगर उसने पांच बार माफी मांगी अंग्रेजों से लिखित माफी मांगी जो रेकॉर्ड में है और उस माफी नामा को पढ़ेंगे तो आश्चर होगा उन्होंने ये का कि आप मुझे छोड़ देंगे तो मैं इतना भावुक हो जाओंगा कि मैं आपके काम आओंगा आगे और शायद वो काम आए कोईकि उन्होंने गांदी की हत्या की करवाई ये शायद अंग्रेजों का प्लन हो सकता था कि उन्होंने इनको बाहर छोड़ों और प्र कि तो यह क्या प्लाइन है मुझे इसके बड़े में मेरे पास कोई प्रूप नहीं मगर अंदाजा है कि यह इ पूरे दुनिया में ये कटरवादी लोग सामने आ रहे हैं जो कमिनल हैं जो रिलिजिस फंडेमेंटलिस हैं चाहे वो डॉनल ट्रम्प हो जो क्रिस्टियनों का आधार लेता है चाहे वो दूसरे देशों में चाहे पाकिस्तान हो तालिबान हो इस तरह से जब सब जगे जो फैल रहा है ये एक चाल है कि हमारे दुनिया में रिसॉर्स कम होती जा रहे है तेल कम हो रहा है हवा कम हो रही है तो इसका कब्जा कैसे किया जाए तो कब्जा करने का एक ही तरीका है कि लोगों को दूसरी चीज़ों में भैका दो क्या लगा है कि 2019 में कुछ इंकी वेव कम हुई है या यूके इंक इंके इन्हों ने जिनको सबसे ज्यादा सताया है इन पाँ सालों में गरीबों को किसानों को दलितों को मुसलमानों को अलपसंक्या के लोगों को इनके थू ही हम बच सकते हैं क्योंकि अगर एलीट क्लास गारे मिडल क्लास तो फूर की नहीं नहीं सकता क्या वो फूरा पूरा इंटरेट टीवई और इसमें कबजा हो चुके हैं जरिप जो इनका कबज्या मीडिया के प parent मीडिया के है political सर्दू कर सकते हैं यह जो गरीब तपका है, उने तक इन की पाँच नहीं. और वो जूट को समझ जाते हैं, कि जी जूट है. क्योiggers कि उनके घर में पैसा नहीं आता है, हनके घर में अनाज नहीं आता है, नौक्रियां नहीं आता है, नौक्रियां थी हो जा रही है. यह तो वो देख सकते हैं, इसलिए अगर हम इस इलेक्शन को जीत जाए वो हमारी वजय से नहीं, मेरी फिल्म की वजय से बिलकुल नहीं, क्योंकि यह पहुंच दी नहीं यह लोगों तक, मगर यह जो लोग, लोगों को इन्होंने सताया है, माल डाला है, इन्ही के परिवार खड़े हो रहे हैं, आपके इस फिल्म में ने अढम का प्रियोग, अमसे गम जिस तरह से लोगों तब ही पहुंच रही है, लोगों इस देख भी रहे हैं, अलग अलग जग से जारिए, यह धाली अपके प्रियोग को कैसे दिख आटें तो पिल्म थेख हैं, अलग अज क्य में बैठ अपने tv नेंट तौर नेकल है या मोबाइल पर नेट पर कॉमेंट्स भी हैं वह बहुत अच्छे हैं बहुत कम आ रहा है इसका मतलब वहां तक पहुंचा नहीं है अभी तक क्योंकि एक बार वहां तक पहुंच जाएगा तो क्रिटिसिजम और ट्रोलिंग शुरू हो जाएगा अभी तक तो सारे ज्यादा से ज्यादा वह बहुत कर सकु pandemic क्योंच जाएगागान सारे ज्यादा जालर ट्रोलिंग तक खल psychiatrist